अगर आप इस समय petunia फ्लावर प्लांट नर्सरी से लाने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपकी काफ़ी हेल्प होने वाली है इस वीडियो में। कैसा प्लांट आपको लाना है और किस तरह से आपको रिपोर्ट करना है, कैसे गमले के साइज़ लेने हैं और किस तरह से पानी डालना है और कैसे केयर करना है ताकि आपका प्लांट ना तो फंगस से ख़राब हो और बहुत सारा flowering देता रहे काफ़ी लंबे समय तक। तो पूरे वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। हेलो फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं मैं इस गमले में लगाऊंगी petunia का प्लांट जो कि मैं नर्सरी से ख़रीद करके लाई हूँ। उसके लिए मैं मिट्टी बना रही हूँ और गमले के साइज़ petunia के प्लांट के लिए आपको काफ़ी बड़ा नहीं लेना है, ना तो दस इंच ना ही बारह इंच के, तो आप छः से चार से छः इंच के चौड़े गमले में भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से गमला लिया है और मिट्टी बना रही हूँ। मैंने पत्तियों की खाद ली है, उसमें थोड़ी सी साफ फंजीसाइड डाल दिया और ये मेरे गमलों की मिट्टी है, वेल ड्रेन सॉइल है जो कि गुलदाउदी के प्लांट मैंने ट्रांसफ़र किया था, तो उन्हीं की मिट्टी को मैंने अच्छी तरह से सुखा लिया था, उन्हीं गमलों की मिट्टी को। और उसी गमला में से दो गमले में से एक गमले में मैंने कैलेंडुला का प्लांट लगा रखा है। देख सकते हो flowering कितने अच्छे से दे रहा है येलो कलर का। और इसमें मैं लगाऊंगी petunia फ्लावर प्लांट। तो देखिए नीचे मैंने ठिकरी लगाई है और जो भी वेस्ट है पत्ती वगैरह जो वो सब डाल दिया है, ऊपर से मिट्टी डाल रही हूँ। इस तरह से मिट्टी बनाने की ज़रूरत है। और ये केले के जो जितने भी केला है पोटेशियम का काम करता है, flowering के लिए किसी भी प्लांट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से केले के छिलकों को आप डाल सकते हैं नीचे, ये बाद में डिकम्पोज होकर बहुत अच्छी तरह से फर्टिलाइज़र का रूप ले लेगा। इसमें मैंने थोड़ा सा जो साफ फंजीसाइड डाला है इसलिए कि उससे फंगस वगैरह लगने के चांसेस नहीं होती है, फंगस नहीं लगने देता है। और जो थोड़ी सी नीम खली भी मिलाई है तो नीम खली से एंटीबायोटिक का काम करेगा और खाद का भी काम करेगा। तो देखिए ये है star petunia. और इस जब मैं लेकर के आई थी इसको नर्सरी से तो इसमें सिर्फ एक ही फ्लावर लगा था और मैंने जान के एक ही फ्लावर वाला लिया कि पहचानने के लिए किस कलर का फूल खिलने वाला है, और बाकी सारी कलियां भरी हुई थी। तो जब भी नर्सरी आप जाएं तो ऐसा प्लांट लाएं जिसमें कि एक फूल है, सिर्फ पहचान के लिए कौन सा कलर का है और कैसा फूल होने वाला है। बाकी कलियां भरी हुई होनी चाहिए और नहीं भी है तो घर में आके कलियां हो जाएगी। अगर आप खिले हुए पौधे में पूरे फूल खिला हुआ अगर लेकर के आते हैं ऐसा प्लांट तो घर में आकर के सारे फूल कुछ दिन के बाद में ख़त्म हो जाएंगे, तो फूलों की रौनक हमें नहीं मिलेगी। इसलिए जब भी लाएँ तो आप कलियों वाला पौधा ही लेकर के आएँ। तो देखिए इस तरह से बहुत ही ये इस ऐसे पौधे के लिए ज़्यादा घने, ज़्यादा लंबाई मतलब गहरा पॉट की ज़रूरत नहीं होती। आप देख सकते हैं इसकी जड़ें काफ़ी कम होती हैं, छोटी जगह लेती है। तो नीचे से मैं हल्के हल्के इसकी मिट्टी निकाल रही हूँ। सारी मिट्टी निकालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और आप लोग बिल्कुल मत निकालिएगा मिट्टी। अगर जो नॉलेज जिनको नॉलेज है तो वो निकाल सकते हैं, लेकिन जो बिगनर्स है बिल्कुल मत निकालिएगा, डायरेक्ट आप लगा लीजिएगा पॉट में। तो मैंने हल्का हल्का इसको छेड़ा है और मिट्टी उसकी मिट्टी फिर उसी में डाल रही हूँ, क्योंकि इसके लिए बहुत सावधानी होती है। जब भी हम नर्सरी से पौधे लाते हैं तो तुरंत रिपोर्ट भी नहीं करना। देखिए तीन चार दिन हो चुके थे तब मैं रिपोर्ट कर रही हूँ। तो <clears throat> इस तरह से जितनी मिट्टी है सब साइड साइड से मैं डाल दूँगी इसमें।
और इसकी टहनी थोड़ी सी सॉफ्ट होती है और मिट्टी में बिल्कुल चिपका हुआ होता है फ्रेंड्स। ये बिल्कुल झूल आप देख सकते हो, इसकी जो हाइट है ना, नीचे से ग्रोथ जो है जड़ के पास से मिट्टी में चिपके हुए होते हैं, तो इसलिए फंगस लगने का बहुत डर होता है। तो पानी जब भी देना है तो इसके साइड साइड से देना है, उठा उठा करके देना है, ऐसे पौधे को एक साइड से उठा करके, ऊपर से बिल्कुल नहीं डालना है, इससे फंगस लगने का चांस होता है। और जब भी इसमें जो पीले पीले पत्तियाँ दिखती है तो उसको साथ के साथ निकाल देना है। और इसमें साफ फंजीसाइड का मैंने पानी में मिक्स करके हफ्ते दस दिन में ज़रूर डाला करिए, क्योंकि फंगस का फिर डर नहीं रहेगा। तो मैं सोच रही हूँ कि देखिए इस तरह से इसको सपोर्ट दे दूँ ताकि ऊपर की तरफ रहे, तो छोटी छोटी लकड़ियाँ लगा दूँगी बाद में। और पानी का स्प्रे ऊपर बिल्कुल नहीं करना, मैं अभी इस समय इसलिए कर रही हूँ क्योंकि अभी मिट्टी का काम हुआ है तो ऊपर हल्की हल्की थोड़ी मिट्टी लगी है, इसलिए मैं पानी का स्प्रे कर रही हूँ, क्योंकि स्प्रे करने पानी ज़्यादा पड़ेगा इसमें तो ये फंगस भी लग जाएगा, इसका डर होता है। तो <clears throat> देखिए इसकी टहनियाँ इस तरह से होती है। और ये पौधा फ्रेंड्स विंटर का है, इसको चार से छः घंटे की धूप चाहिए होती है, लेकिन ये प्लांट हमारे गार्डन में मई जून तक भी flowering करता रहता है अगर सही से इसकी केयर की जाए तो। तो देख सकते हैं दोनों गमले मेरे यूज़ हो चुके हैं अच्छी तरह से। और इसको देखिए जब भी इसमें पानी देना है तो एक दिन छोड़ के एक दिन दीजिए, अगर मिट्टी ज़्यादा गीली है तो पानी नहीं देना है और सूखी भी नहीं रखना है। सूखी रखने से इसकी जो पौधा है तुरंत सूख जाएगा, क्योंकि इसकी इसकी जड़ें बिल्कुल ऊपर की तरफ होती है, ज़्यादा ग्रोथ नहीं होती इसमें, इसलिए। तो देखिए फ्रेंड्स अब ये कुछ दिन और हो गए, एक दिन के बाद में मैंने देखा, आपको दिखा रही, देखिए कितने और सारे फ्लावर हो गए हैं। और एक टिप्स आपको बताऊंगी कि जब भी इसके फूल जब इस तरह से सूख जाते हैं ना तो तुरंत उसको साथ के साथ हटा दीजिए, क्योंकि अगर सूखा हुआ फूल इसमें रहेगा तो इसके पौधे की जो flowering वाला सिस्टम है वो ख़राब हो जाएगा, वो फूल नहीं बनेगा, क्योंकि सारे पौधे की एनर्जी उसको उसके ऊपर लग बीज बनाने में लग जाएगी और नए नए फूल इसमें नहीं होंगे। तो इस तरह से आपको कट कर देना है, जहाँ से जो पौधा का जहाँ से जो फूल सूख गया उसकी नीचे से कटिंग कर देनी इस तरह से, ताकि जितनी आप इसको कटिंग करेंगे तो नई नई और कलियाँ बनेंगी उसमें। तो इस तरह से केयर करनी है ताकि हमें लंबे समय तक इससे फूल लेना है। और बहुत सारी इसमें अभी कलियां बन रही हैं। मैंने एक दो फूल सो सूख चुके थे उनको निकाल दिया है। और आपको भी बता रही हूँ कि ज़रूर आप इस तरह से जो जितने भी फूल सूखे हुए हैं तो नीचे से कट कर दीजिए, और ताकि हमें नए नए उसी ब्रांच में नई नई और फूल कलियाँ मिलेगी, फूल मिलेंगे। तो देखिए इस तरह से इसमें ऐसा होता है ना, इसके बीज अंदर ना बीज बनता है फिर इस तरह से, तो पौधा सारा अपना एनर्जी फिर बीज को बनाने में लगा देगा, ना, ना कि flowering करने में। तो इस साल के मेरा फर्स्ट प्लांट मैंने ख़रीदा है, मैंने इस साल एक भी प्लांट नहीं ख़रीदा फ्रेंड्स। एक petunia मेरे पास ऑलरेडी था लास्ट ईयर वो, लेकिन वो मर चुका, तो इस बार मैंने star petunia खरीद लिया है। इसको मैं अब हमेशा अपने गार्डन में सेव करके रखूँगी, इसके प्लांट इसके बीज वगैरह संभाल कर रखूँगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप भी इस तरह के प्लांट ज़रूर खरीद करके ले आए, क्योंकि अभी अप्रैल मई जून हमारे गार्डन में ये flowering करता रहेगा।
तो कैसा लगा आपको वीडियो? अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब किया बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने नहीं किया, जो पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।